तो आज हम आपको मिलाने जा रहे हैं एक ऐसे किसान भाई से जो ये दावा करते हैं कि वे अपने यहां लगबग एक क्विंटल का एक कद्दू हुगाते हैं इनका नाम है योगे सिंग उर्फ छोटू और रहने वाले हैं मलीहाबाद लखनु के बीडियो में मैं इनका मॉबाइल नंबर भी आपके साथ सेयर कर दूँगा जिससे आप इस कद्दू के बारे में इनसे और विहधिक जानकारी प्रात कर सकें आप लोगों ने निश्चित रूप से मलीहाबाद का नाम कभी न कभी जरूर सुना होगा क्योंकि यहां के बाग और यहां के आम भारत ही नहीं पूरे विश्में परसिद्ध हैं खासकर मलिहाबादी दसहरी, लेकिन आज हम बात करने वालने हैं दसहरी कद्दू के बारे में। जहिन दोस्तों, इंडियन मेंगो फार्मिंग यूट्यूब चैनल में मैं विकास आप सभी का स्वागत करता हूँ। आम महसुत 2022 के दोरान जब हम लोग अलग अलग इस्टालों के बारे में जानकारी ले रहे थे, उसी दोरान हमारी मुलाकात हुई मलिहाबाद की किसान भाई योगेश से। तो इन्होंने हमें बताया कि अपने गाउं में कद्दू की एक ऐसी प्रजाति की खेती करते हैं, जिसका वजन लगबक एक कुईंटल तक पहुँच जाता है। इन्होंने इस दसहरी प्रजाति के कद्दू को 2020 में पहली बार अपने बाग में लगाया। इन्होंने आगे कहा कि 2020 में आम के पौधे बेचने के लिए वो जम्मू की तरफ गए थे। और वहीं पर इनकी मुलाकाते कैसे सक्से हुई जिन्होंने कद्दू के बीच इनको दिये। अच्छा है इस कद्दू का नाम इन्होंने रखा है दसहरी कद्दूू। इस नाम के पीछे भी एक रोचक किस्सा है। दरसल बात यह है कि इन्होंने इसके बीच को दसहरी आम के बाग में लगाया। और इसी करण इन्होंने इस कब्दू का नाम दसहरी रख दिया पहली बार में इन्होंने इस पर रासाइनिक खादू का प्रयोग किया लेकिन 2021 से पूरी तरह आरगनिक तरीके से इसकी खेती कर रहे हैं लगबग 200 रुपए किलो जो है ये फल बिकेगा क्योंकि ये आरगनिक तरीके स्तयार है इसमें कोई D.A.P. कोई U.D.A. या कोई दवाई इसमें नहीं परी है आप इसको कहीं पर ले जाके रिशर्ज करा सकते हैं और अगर हमारी बात गलत निकल गई जितने पैसे ख़र्जच होंगे रिशर्ज करने में इनका दावा है कि पूरे जिले में इनसे बड़ा कद्दू और कोई नहीं हुगाता है एक पेंट से ये उस्तन छे कद्दू लेते हैं अभी तक इन्होंने अधिकतर 90 किलोग्राम का कद्दू अपने बाग से तोड़ा है और ये भी बताया कि अगर इसे ना तोड़ते तो ये लगबग 120 किलोग्राम तक बढ़ जाता हलाकि यहां पर इन्होंने 35 किलोग्राम का ही कद्दू लाया है जब इनसे हमने पूछा कि आपने और बड़ा कद्दू क्यों नहीं लाया योगेश जी ने आगे बताया है कि अगर आपको इससे बड़ा कद्दू देखना है तो हमारे गाउं आईए इस महोसो को यायोजन के एक सब्ताह पूर्व भारती कृषिय अंसंधान परिशत के अंतरगत किंद्री उपूष्ट बागवानी संस्थान रह्मान खेडा दोरा लखनों में 28 जून 2022 को भी एक दिव इस याम मेले का एउजन किया गया वहाँ पर भी योगेश जी ने 45 क्लोग्राम के कद्दू को प्रदर्सन किया था हलाकि इनकी कद्दू की कीमत थोड़ी ज्यादा है ये 200 से 2500 रुपे प्रती किलोग्राम कद्दू की बिक्री करते हैं अगर आप मेंसे किसी को भी इस कद्दू के बीज की आउ सकता है तो वो भी ये उपलप्स कराते हैं इन्होंने कहा कि इसके लिए कम से कम पांच बीज का आइडर होना चाहिए और प्रती बीज का दाम 120 रुपे है मतलब पांच बीज के लिए 600 रुपे ये आनलाइन और आफलाइन दोनों तरीकों से बीजो की बिक्री करते हैं और अधिक जानकारी के लिए आप इनसे मुबाइल नंबर पर संपर्क कर सकते हैं इनका मुबाइल नंबर है अंत में आप लोग से यही कहना चाहूंगा कि बड़े मंच पर अभी तक योगेश जी दौरा अधिक्तम 45 किलोग्राम के कद्दू का प्रदर्शन किया गया है और इनके 90 किलोग्राम के कद्दू को देखने के लिए अगले वर्थ इनके आम के बाग का विजिट जरूर करूंगा अगर वीडियो आपको इंफर्मेटिब लगी हो तो इसे लाइक जरूर करें धन्यवाद